ममी मैं भी फोज में जाूँगा मा करना बेटे में फोज में नी जान देती परना ममी में जाूँगा देश की बाहरी सुरक्षा के दम पर आंतरिक सुरक्षा की नीव रखी जाती है और इसी भावना से सेना की तरफ से महिपाल मलिक के बेटे मनीश मलिक को सेना ने 2014 में कॉंगो भेजा जहां से एक साल बात खबर आई कि मनीश मलिक शहीद हो गए वो तारीख थी 12 अगस्त 2015 मनीश घर में इकलौता कमाने वाले सदस्य थे उनकी शहादत के बाद माता पिता दोनों की हिम्मत तूप गई महिपाल मलिक का कहना है कि उनका बेटा तो चला गया लेकिन उसके बाद जो हक उन्हें मिलना चाहिए था वो अब तक नहीं मिल पाया है उनके पास जितने भी डॉक्यमेंट्स हैं उनके आधार पर भी ये साबित होता है कि जो पैसे यूएन की तरफ से उन्हें मिले चाहिए थे वो नहीं मिले हताश्ट निराश्च सहीद के पिता ने मीडिया का सहारा लिया वहीं अपने कलेजे के टुकड़े को खोने वाली मा तो एक साल बाद भी सदमे में है मा का कहना है कि उन्हें कुछ न दिया जाए लेकिन बेटा लोटा दिया जाए परिवार के मताबिक उनकी किसमत इतनी अच्छी नहीं कि उनको किसी का साथ मिलता तभी तो जिस ताबूत में बेटे का पार्थिव शरीर आया था उसे आज भी घर के पीछी रखा गया है ताकि कहीं जगा मिले तो बेटे की याद में मेमोरियल बना सकें उस वक्त बड़े बड़े लोग आये और वादा भी किया पर अब तो न कोई आता है और नहीं किसी को पुराना वादा याद है सौगस का ये वकान भले ही छोटा है लेकिन इसमें रह रहे है उस माता पिता का दिल बहुत बड़ा है जिसने की उस बेटे को जरम दिया जो आज उस दुनिया में नहीं है जी हां सोचिए उस शहीत के पिता पर क्या गुजर रही होगी एक तो बेटे के जुआने का दुख दूसरी तरफ जूचती और लड़ती जिंदगी पैसे की किल्लत तो है ही इसके साथ ही पिता की अंते में अच्छा ये है कि उसे केवल द झाल